केंद्र सरकार ने सोमवार को कहा है कि कोविड 19 संबंधी हालत मुंबई, पुणे, इंदौर, जयपुर, कोलकाता और पश्चिम बंगाल के कुछ अन्य स्थानों पर विशेष रूप से गंभीर है और लॉकडाउन के नियमों के उल्लंघन से कोरोना वायरस फैलने का खतरा है। जी हां, गृह मंत्रालय ने राज्य सरकारों को केंद्र शासित प्रदेशों से कहा है कि कोविड 19 से निपटने के लिए काम कर रहे स्वास्थ्य सेवा पेशेवरों पर हिंसा, सामाजिक दूरी बनाए रखने का उल्लंघन और शहरी इलाकों में वाहनों की आवाजाही के कई मामले सामने आए हैं। इन्हें रोका जाना बहुत जरूरी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि कोविड 19 के कारण मरने वालों की संख्या बढ़कर 543 हो गई है और इससे संक्रमित लोगों की संख्या सत्रह हजार दो सौ पैंसठ हो गई है। कोरोना के लिए लॉकडाउन के दौरान पश्चिम बंगाल का दौरा करने आ रहे हैं केंद्रीय प्रतिनिधि दल। जी हां, आपको बता दें कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने लॉकडाउन की स्थिति की जांच के लिए एक प्रतिनिधि मंडल को पश्चिम बंगाल भेजने का फैसला किया है। राज्य के करीब सात जिलों में दो केंद्रीय प्रतिनिधि दल आएंगे। केंद्र ने कुल छह प्रतिनिधि मंडल का गठन किया है। उनमें से दो पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र जाएंगे। दूसरी ओर बाकी प्रतिनिधि दल मध्य प्रदेश और राजस्थान का दौरा करेंगे। गृह मंत्रालय ने कहा है कि मध्य प्रदेश के इंदौर, महाराष्ट्र के मुंबई, पुणे, राजस्थान के जयपुर और पश्चिम बंगाल के कोलकाता, हावड़ा, पूर्वी मिदनापुर, उत्तर चौबीस परगना, दार्जिलिंग, कालिम्पोंग और जलपाईगुड़ी में हालत विशेष रूप से गंभीर है। उसमें कहा है कि बंद के नियमों के उल्लंघन के सामने आए मामले लोगों के स्वास्थ्य को गंभीर खतरा पैदा कर रहे हैं और कोविड 19 के फैलने का खतरा भी बढ़ रहा है।